पहले बारिश से फसलों में मार, अब कपास में बीमारी लगने लगी है। बीमारी के चलते हरियाणा कपास की फसल को पूरी तरह से बर्बाद कर दिया है। अधिक बारिश और गुलाबी सुंडी की चपेट से ज्यादातर क्षेत्र में कपास की फसल पूरी तरह से खराब हो गई है। बेमौसम भारी बारिश और गुलाबी सुंडी के प्रकोप से नरमा यानी कपास की फसल में 60 से 70 फीसद तक का नुकसान पहुँचा है। आपको बता दें कि कपास की फसल में जल प्रबंधन करना सबसे ज़रूरी होता है, लेकिन भारी बारिश की वजह से जहां खेतों में जल भराव हो गया तो वहीं अब तेज धूप निकलने से कपास की फसल को खासा नुकसान हुआ है। ऐसे में किसान सरकार से खराब हुई फसलों के मुआवजे की उम्मीद लगाए बैठे हैं। हरियाणा में मुख्यतः कपास की खेती पलवल, गुरुग्राम, फरीदाबाद, नूंह, रेवाड़ी, चरखी दादरी, भिवानी, सोनीपत, जींद, हिसार, फतेहाबाद व सिरसा जिले में होती है। वहीं हिसार जिले की बात करें तो यहाँ बारिश की वजह से नारनौद, बरवाला, उकलाना आदि क्षेत्रों में कपास की फसल के साथ साथ बाजरा, ग्वार और धान की फसल को भी नुकसान पहुँचा है। नरमा यानी कपास की फसल में पौधे पर ही बीज अंकुरित हो गए हैं। पिछले दो साल से कपास उत्पादन में कमी आने से भाव में भी उछाल देखने को मिल रहा है। पूरे प्रदेश में नुकसान का आकलन करें तो बारिश और गुलाबी सुंडी के प्रकोप से 60 फीसद तक का नुकसान हुआ है। ऐसे में दो साल पहले तक नरमे का जो भाव पाँच से छः हजार रुपये प्रति क्विंटल रहता था, वहीं भाव अब बढ़कर दस हजार दो सौ रुपये प्रति क्विंटल से अधिक हो चुका है। Bureau report, market times TV.